नमस्कार। Ahmedabad में साबरमती नदी में तीन दिन पहले कूदकर खुदकुशी करने वाली तेईस साल की आयशा का पति राजस्थान के पाली से सोमवार रात को गिरफ्तार कर लिया गया है। आयशा ने सुसाइड से पहले एक वीडियो मैसेज रिकॉर्ड किया था। माता पिता से उसकी आखिरी बातचीत का ऑडियो भी सामने आया था, जिसमें आयशा ने पति पर शोषण करने का आरोप लगाया था। आयशा का पति आरिफ राजस्थान के जालोर का रहने वाला है। शनिवार को आयशा का वीडियो मैसेज वायरल हुआ था। इसके बाद Gujarat Police जालोर में आरिफ के घर पहुंची तो परिवार वालों ने बताया कि वह एक शादी में गया था और वहीं से कहीं चला गया। उसके बाद मोबाइल लोकेशन के आधार पर आरोपी को सोमवार रात पाली से अरेस्ट किया गया। Ayesha Ahmedabad के रिलीफ रोड स्थित एस कॉमर्स कॉलेज में इकोनॉमिक्स से एमए कर रही थी। साथ ही एक प्राइवेट कंपनी में जॉब भी करती थी। उसकी शादी आरिफ से 6 जुलाई 2018 को हुई थी, लेकिन 10 मार्च 2020 से आयशा अपने मायके में रह रही थी। उसने आरिफ पर प्रताड़ना का आरोप भी लगाया था। आपको बता दें कि आयशा के पिता लियाकत अली ने बताया कि मेरी बेटी आयशा हंसमुख थी, लेकिन निकाह के बाद से ही दहेज को लेकर उसकी ज़िंदगी नर्क बना दी गई।
मेरा नाम है और मैं जो भी कुछ करना चाहती
एक बार तो ससुराल वालों ने उसे तीन दिन तक खाना नहीं दिया था।
से करना चाहती हूँ।
वह मुझे फ़ोन पर अपनी परेशानी न बता दे, इसलिए आरिफ ने उसका मोबाइल फ़ोन भी छीन लिया था।
तो ये नहीं है, बस
किसी तरह आयशा ने अपने एक पड़ोसी मोबाइल से मुझे कॉल कर रोते हुए कहा था कि पापा, ये लोग मुझे अब तक खाना नहीं दे रहे हैं।
क्या कहें, ये समझ बहुत सुकून वाली मिली।
आयशा के पिता लियाकत अली ने आगे बताया कि इसके बाद वे तुरंत आयशा को मायके ले आए और पति आरिफ और सास ससुर और उसके ननद के खिलाफ घरेलू हिंसा केस दर्ज कराया था।
और डियर डैड, कब तक लड़ेंगे गैस पेट्रोल कर दो, नहीं करना। आयशा लड़ाई के लिए नहीं बनी,
आयशा ने अपनी वीडियो में मुझसे इस मामले को वापस लेने की मांग की थी, लेकिन मैं अपनी बेटी के हत्यारों को कभी माफ़ करने वाला नहीं हूँ।
प्यार कर दिया आरिफ से, उसे परेशान थोड़ी ना करे, अगर उसे आज़ादी ठीक है, वो आज़ाद रहे
अभी बीते शनिवार को Ahmedabad की साबरमती नदी में कूदकर आयशा नाम की विवाहिता ने सुसाइड कर लिया था।
अपनी ज़िंदगी। मैं खुश हूँ क्योंकि मैं अल्लाह से मिली।
सुसाइड से पहले आयशा ने हंसते हुए एक इमोशनल वीडियो बनाया था, जो अब सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है और सोशल मीडिया में आयशा को न्याय दिलाने की मुहिम छिड़ गई है।
उन्हें कहूँगी कि मेरे से गलती कहाँ है। माँ बाप बहुत अच्छे मिले, दोस्त भी बहुत अच्छे मिले, तो शायद कमी है, तो शायद
वहीं इस बारे में आयशा के पिता लियाकत अली कहना है कि भले ही मेरी बेटी ने मुझसे पति को माफ़ करने के लिए बात कह दी हो, लेकिन मेरी बेटी को दहेज के लिए इतना प्रताड़ित किया गया कि मुझे कमरा भरकर भी यदि कोई पैसे दे तो मैं उसे माफ़ नहीं करूँगा।
खुश हूँ। सुकून से जाना चाहती हूँ, सो जाती हूँ, अब दोबारा इंसानों की शक्ल ना देखूँ। एक चीज़ ज़रूर सीखी, नहीं है तो दो तरफा करो,
इस बारे में गुजरात बार काउंसिलिंग के मेंबर गुलाब खान पठान का कहना है कि आयशा केस अत्यंत दुखद है। इस घटना ने सभी को झकझोर कर रख दिया।
ना मोहब्बत तो निकाह के बाद भी अधूरी रहती है।
कानून के अनुसार यह मामला आईपीसी की धारा 306 के अंतर्गत आता है, इसलिए मेरा मानना है कि आरोपियों को आरोपी को सज़ा तो निश्चित ही होगी।
ये प्यारी सी नदी प्रे करते कि ये मुझे अपने आप में संभाले और मेरे पीछे से जो भी हो प्लीज़ ज़्यादा बखेड़ा मत करना।
इस केस में फास्ट ट्रैक केस चलाकर आरोपी को सज़ा दी जानी चाहिए।
मैं हवाओं की तरह बहना चाहती हूँ, बहते रहना चाहती हूँ, इसी के लिए नहीं करना।
आपको बता दें कि आयशा का पति Arif Khan jalore का रहने वाला है और पुलिस ने उसे सोमवार रात को ही गिरफ्तार किया है।
मैं खुश हूँ आज के कि मुझे जो सवाल के जवाब चाहिए थे वो मिल गए और मुझे जिसको जो बताना था सच्चाई वो बता दी।
Arif Khan jalore में ही एक फैक्ट्री में सुपरवाइजर काम करता है। पुलिस ने उसे सोमवार रात को लोकेशन के आधार पर गिरफ्तार कर लिया।
काफ़ी
Gujarat Police Arif Khan को पकड़कर Ahmedabad ले आई है।
दुआ में क्या पता जन्नत मिले या नहीं मिले।
अब लोग आयशा को न्याय दिलाने की मांग कर रहे हैं।
चलो।
ऐसी ही तमाम देश दुनिया खबर देखने के लिए Namaste INDIA चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहे Namaste INDIA परिवार के साथ।